नमस्कार प्यारे मित्रों, आप सभी दोस्तों का आपके अपने YouTube channel Dinesh Rajvanshi पर एक बार फिर से हम स्वागत करते हैं। प्यारे मित्रों, आज दशहरा है तो दशहरा की आप सभी मित्रों को हार्दिक शुभकामनाएं। प्यारे मित्रों, खुशियों के साथ अपने परिवार के साथ मनाइएगा दशहरा। प्यारे मित्रों, दशहरा की शुभकामनाओं के साथ करंट अफेयर्स जो है आपकी 25 October 2020 की, इसको हम पेश करते हैं आपकी स्क्रीन पर। तो ध्यान से नोट कीजिएगा इंपॉर्टेंट प्रश्न, किस राज्य ने Smart black board yojna प्रारंभ की है? प्यारे मित्रों, ऐसे ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इस वीडियो में है, तो अंत तक बने रहिएगा वीडियो के साथ। लीजिए पीडीएफ आपकी स्क्रीन पर ये रही। प्यारे मित्रों, पीडीएफ में पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। ये है 24 October 2020 का कमेंट बॉक्स वाला प्रश्न, इसका आंसर मिलाइएगा। हाल ही में किस राज्य सरकार ने मिशन शक्ति कार्यक्रम करने की घोषणा की है, यानी प्रारंभ किया है मिशन शक्ति कार्यक्रम। और प्यारे मित्रों, यहाँ फोकस करने वाली बात है कि रामनवमी की जो पहला दिन था, यानी परमा थी जब, उस दिन से मित्रों ये कार्यक्रम प्रारंभ किया गया था 17 अक्टूबर से। तो किस राज्य ने किया है? ये है आपका उत्तर प्रदेश राज्य। उत्तर प्रदेश राज्य ने मिशन शक्ति कार्यक्रम, महिला और बालिकाओं की सुरक्षा को दृष्टिगत रखते हुए ये कार्यक्रम चलाया गया है प्यारे मित्रों। तो याद रखें, योगी आदित्यनाथ जी ने इस कार्यक्रम का शुभारंभ किया है। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर प्यारे मित्रों 25 October 2020 का आ चुका है, नोट कीजिएगा। ई धरती जियो पोर्टल को किस मंत्रालय ने लॉन्च किया है? ये मित्रों इंपॉर्टेंट पोर्टल है ई धरती जियो पोर्टल, इसको नोट कीजिएगा। इसका आंसर किस मंत्रालय ने प्रारंभ किया है? आवास और शहरी मामलों के मंत्रालय ने मित्रों ई धरती जियो पोर्टल लॉन्च किया है। प्यारे मित्रों, हाल ही में केंद्रीय आवास और शहरी मामलों के मंत्री श्री हरदीप सिंह पुरी ने ई धरती जियो पोर्टल लॉन्च किया है। इस पोर्टल से संपत्ति प्रमाण पत्र, रूपरेखा, मानचित्र आसानी से प्राप्त किए जा सकते हैं। प्यारे मित्रों, आप समझिएगा ये आपका ई धरती जियो पोर्टल है क्या। इसमें मित्रों आपके जो मकान होंगे गांव में, या जमीन है, या आपका जो पट्टा होता है ना, सुनते हैं पट्टे हैं, तो मित्रों उनका मानचित्र, उनकी रूपरेखा, उनका प्रमाण पत्र आपको प्रमाणित करता हुआ कि ये आपकी ज़मीन है, ये सब विवरण ई धरती जियो पोर्टल पर मित्रों उपलब्ध रहेंगे। आप जब चाहें डाउनलोड कर सकते हैं। अगर जैसे बेचना चाहते हैं तो आपका प्रमाण पत्र रहेगा ना कि आपकी ये ज़मीन है, जब आप बेचेंगे तो वो दूसरे व्यक्ति को ट्रांसफर हो जाएगा। तो ये आसानी हो मित्रों व्यवसाय करने में, इसलिए ये ई धरती जियो पोर्टल लॉन्च किया गया है। किस मंत्रालय के द्वारा? आवास और शहरी मामलों के मंत्रालय के मंत्री हरदीप सिंह पुरी के द्वारा। तो याद रखिएगा, ये क्वेश्चन नोट कर लिया होगा। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर मित्रों दूसरा आ चुका है। हाल ही में केंद्र के कृषि कानून को खारिज करने वाला देश का पहला राज्य। प्यारे मित्रों, जो केंद्र सरकार ने कृषि कानून बनाया है उसको खारिज कर दिया है किसी राज्य ने। तो चार विकल्प ये हैं, पहचानिएगा कौन सा राज्य है वो। राइट ऑप्शन नोट कीजिएगा। दूसरा सही है, पंजाब राज्य ने कृषि कानून को खारिज कर दिया है। प्यारे मित्रों, ये पहला राज्य है और भारत देश के किसी राज्य ने केंद्रीय कृषि कानून को खारिज नहीं किया अभी तक।
पहला राज्य पंजाब जिसने किया है। इसको हम देखते हैं मैप पर पंजाब है कहाँ। प्यारे मित्रों, हम जूम कर रहे हैं, ये भारत के मैप पर देखिएगा पंजाब राज्य है कहाँ पर, ध्यान से नोट कीजिएगा। ये बिंदु जो हम बता रहे हैं आपको, देखिएगा ये रहा पाकिस्तान की सीमा से लगा हुआ पंजाब राज्य। पंजाब की राजधानी क्या है? चंडीगढ़ है, जो चंडीगढ़ हरियाणा की भी राजधानी है, यानी दोनों की ये संयुक्त राजधानी है। प्यारे मित्रों, यहाँ देखिएगा पंजाब से ये सीमा बनाता है और हिमाचल प्रदेश और हरियाणा ये दोनों ऐसे राज्य हैं जो पाकिस्तान से सीमा नहीं बनाते हैं। ये क्वेश्चन कई बार पूछा गया है, तो यहाँ ध्यान से देखिएगा। और प्यारे मित्रों, पंजाब राज्य कितने राज्यों से सीमा साझा करता है, तो ये भी नोट कीजिएगा। जम्मू कश्मीर आपका केंद्र शासित प्रदेश, हिमाचल प्रदेश, हरियाणा और राजस्थान, ये चार राज्य हैं जिनसे आपका पंजाब राज्य सीमा साझा करता है। प्यारे मित्रों, पंजाब जो क्षेत्र है आपका, उसमें पांच नदियों का जल प्रवाहित होता है। वो पांच नदियां भी नोट कर लीजिएगा। पाकिस्तान में भी पंजाब है और भारत में भी है। तो पांच नदियां कौन कौन सी हैं? झेलम, चिनाब, रावी, व्यास और सतलज। तो प्यारे मित्रों, ये पांचों नदियां किस नदी में समाहित हो जाती हैं? आपकी सिंधु नदी में। ये है मिथानकोट जगह जहां पर मित्रों ये समाहित होकर के जाती है सिंधु नदी, और कहाँ चली जाती है? अरब सागर में। अरब सागर में ये समाहित हो जाती है सिंधु नदी, इन पांचों नदियों का जल लेकर के। यही है मित्रों आपका पंजाब, जो पाकिस्तान और भारत में है। समझ गए होंगे। अगला क्वेश्चन मित्रों पीडीएफ पर हम देखते हैं। तीसरा प्रश्न प्यारा मित्रों ये रहा आपकी स्क्रीन पर। हाल ही में भारतीय वायुसेना की पहली महिला अधिकारी का निधन हुआ है, उनका नाम क्या था? प्यारे मित्रों, ये पहली वायुसेना की अधिकारी हैं भारतीय वायुसेना की, इनका नाम ध्यान से पहचानिएगा। चारों विकल्प में से कौन सा सही है? प्यारे मित्रों राइट ऑप्शन नोट कीजिएगा, चौथा विकल्प सही है। डॉक्टर विजय लक्ष्मी रमनन जी हैं मित्रों भारतीय वायुसेना की पहली महिला अधिकारी जिनका हाल ही में निधन हो गया है। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर मित्रों फोर आ चुका है। हाल ही में किस राज्य सरकार ने Smart black board yojna लागू की गई है? प्यारे मित्रों उस राज्य का नाम पहचानिएगा। चौथा विकल्प सही है। किस राज्य ने मित्रों? तमिलनाडु राज्य ने ये मित्रों योजना प्रारंभ की है, यानी Smart black board yojna. इसकी मित्रों क्या उद्देश्य है इसका? इस योजना के तहत अस्सी हजार सरकारी स्कूलों में स्मार्ट ब्लैक बोर्ड लगाए जाएंगे, जिसके माध्यम से प्यारे मित्रों टीचिंग ऑडियो और विजुअल यानी आपका दृश्य और श्रव्य तकनीक से मित्रों ये आपका अध्यापन कार्य कराया जाएगा। किस राज्य में? तमिलनाडु राज्य में। तो याद रखें किस राज्य ने Smart black board yojna लागू की गई है? तमिलनाडु राज्य में। प्यारे मित्रों इसको मैप से देखते हैं तमिलनाडु राज्य है कहां पर। प्यारे मित्रों ये रहा भारत का मैप आपकी स्क्रीन पर और जूम किया गया है तमिलनाडु राज्य। आप देख सकते हैं ये रहा येलो कलर का आपका तमिलनाडु राज्य। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये आपसे पूछा जा सकता है। ये रहा मित्रों यहाँ पर जो श्रीलंका से जलीय सीमा बनाता है और बंगाल की खाड़ी और हिंद महासागर दोनों से ये तट बनाता है। दक्षिण में हिंद महासागर, पूर्व में आपकी बंगाल की खाड़ी। प्यारे मित्रों ध्यान से पहचानिएगा तमिलनाडु राज्य को। इसकी राजधानी क्या है आपकी? चेन्नई। इसका पूर्ण नाम क्या था?
मद्रास था प्यारे मित्रों, पुराना नाम यानी प्राचीन नाम चेन्नई का। प्यारे मित्रों, यहाँ पर हम देखें तमिलनाडु राज्य है तो यहाँ पर दो पर्वत हैं, देखिएगा यहाँ पर ये है आपका कौन सा, अन्नामलाई पर्वत, और ये है आपकी कार्डमम हिल जो केरल और तमिलनाडु की सीमा पर है। प्यारे मित्रों, ये आपसे पूछा जा सकता है। मदुरै शहर भी आपका तमिलनाडु का है यहाँ पर, जो आपका मित्रों मीनाक्षी मंदिर है ना, मदुरै में है। ऐसे ही मित्रों ये प्रसिद्ध है, तो याद रखिएगा। और पांडिचेरी जो आपका केंद्र शासित प्रदेश है वो भी मित्रों तमिलनाडु राज्य में स्थित है, उसका एक जिला कराईकल, याद रखिएगा। और पांडिचेरी ये रहा। प्यारे मित्रों, अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर पीडीएफ पर देखते हैं। अगला क्वेश्चन प्यारे मित्रों आ चुका है फाइव। हाल ही में डीआरडीओ ने anti tank guided missile Nag का सफलतापूर्वक परीक्षण कहाँ किया है? तो इसका राइट ऑप्शन पहचान गए होंगे आप, राजस्थान राज्य में किया गया है। कहाँ, किस परीक्षण रेंज में? पोखरण परीक्षण रेंज है जो आपकी राजस्थान की। प्यारे मित्रों, कल हमने आपको न्यूज कटिंग प्रदान की थी, उसमें मित्रों नाग मिसाइल का विवरण दिया था एक कटिंग में, आपको याद आ गया होगा। राजस्थान की राजधानी जयपुर, मुख्यमंत्री अशोक गहलोत, राज्यपाल कलराज मिश्र हैं। मित्रों ये तीन बिंदु भी याद रखिएगा। और एक बार हम मैप से देखे ले रहे हैं राजस्थान राज्य है कहाँ पर। प्यारे मित्रों ये करते हैं जूम, देखिएगा भारत के मैप पर ये रहा राजस्थान राज्य येलो कलर का। देखिएगा भारत का सबसे बड़ा राज्य है प्यारे मित्रों क्षेत्रफल की दृष्टि से, कौन सा? राजस्थान, जिसकी राजधानी जयपुर आप देख चुके हैं। और प्यारे मित्रों ये पाकिस्तान से भी सीमा साझा करता है, देखिएगा। और राजस्थान से कितने राज्य सीमा साझा करते हैं देखिएगा, पंजाब सीमा बनाता है, हरियाणा, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश और गुजरात। कितने राज्य हैं? पांच राज्य राजस्थान से सीमा साझा करते हैं। प्यारे मित्रों एक झील है यहाँ पर, सांभर झील, राजस्थान में ही है, खारी पानी की है। कैसी है? साल्ट लेक है ये आपकी, नमकीन है सांभर झील। और प्यारे मित्रों एक पर्वत भी है, कौन सा है माउंटेन? अरावली पर्वत है। ऐसे इस डायरेक्शन में प्यारे मित्रों याद रखिएगा अरावली रेंज, इसकी चोटी भी याद रखें, ये है माउंट आबू राजस्थान में है गुरु शिखर। कौन सी चोटी है? गुरु शिखर चोटी है अरावली पर्वत की। कहाँ पर है? माउंट आबू में है। प्यारे मित्रों जैन मंदिर है दिलवाड़ा का, राजस्थान में ही है। ये सभी बिंदु आपको याद रखने होंगे जीएस की दृष्टि से। ओके प्यारे मित्रों, पीडीएफ पर हम पुनः चलते हैं। अगला प्रश्न प्यारे मित्रों आपकी स्क्रीन पर, हाल ही में किस राज्य के लिए केंद्र सरकार ने Panchayti raj adhiniyam 1989 को मंजूरी प्रदान की है? तो प्यारे मित्रों वो चार राज्य दिए गए हैं ऑप्शन में, पहचानिएगा किस राज्य के लिए Panchayti raj adhiniyam 1989 स्वीकार किया है केंद्र सरकार ने। तो प्यारे मित्रों वो है आपका दूसरा विकल्प, यानी जम्मू कश्मीर केंद्र शासित प्रदेश के लिए केंद्र सरकार ने Panchayti raj adhiniyam 1989 को मंजूरी दी है। प्यारे मित्रों इस अधिनियम से होगा क्या जम्मू कश्मीर में? ये मित्रों लोकतंत्र को मजबूती देगा। Panchayti raj अधिनियम जो उन्नीस सौ नवासी है, जिसको मंजूर किया है केंद्र सरकार ने, उसका उद्देश्य क्या होगा कि जम्मू कश्मीर में जो हाल ही में 370 धारा खत्म की है, जो मित्रों अव्यवस्थाएं चल रही हैं लोकतंत्र में, उसको मजबूती देना, यानी लोकतंत्र को मजबूत बनाना इस अधिनियम का उद्देश्य है। प्यारे मित्रों जम्मू कश्मीर केंद्र शासित प्रदेश को मैप से देखते हैं।
प्यारे मित्रों, आपकी स्क्रीन पर जम्मू कश्मीर राज्य जूम कर दिया गया है। आप देख सकते हैं इस केंद्र शासित प्रदेश को, इसकी दो राजधानियां हैं, श्रीनगर और जम्मू। श्रीनगर आपकी ग्रीष्मकालीन राजधानी है, शीतकालीन आपकी जम्मू राजधानी है। यानी सर्दियां पड़ती हैं तो नीचे आपकी ट्रांसफर कर दी जाती है और गर्मियों में ये ऊपर ले आया जाता है राजधानी को, समझ गए होंगे। और प्यारे मित्रों, यहाँ पर देखिएगा तो लद्दाख और आपका हिमाचल प्रदेश और पंजाब, ये तीन आपके राज्य हैं। एक आपका केंद्र शासित प्रदेश है लद्दाख, और ये दो राज्य हैं जो जम्मू कश्मीर केंद्र शासित प्रदेश से आपकी सीमा बनाते हैं। ओके प्यारे मित्रों, डल झील और बुलर झील ये दोनों जम्मू कश्मीर राज्य में ही स्थित हैं, याद रखिएगा। और एलजी कौन है यहाँ के? मनोज सिन्हा जी हैं। मनोज सिन्हा जी जम्मू कश्मीर केंद्र शासित प्रदेश के उपराज्यपाल हैं, याद रखिएगा। पुनः पीडीएफ पर हम चलते हैं। अगला क्वेश्चन प्यारे मित्रों आ चुका है सेवन, हाल ही में किसे लेबनान के नए प्रधानमंत्री के रूप में चुना गया है? प्यारे मित्रों, ऐसे क्वेश्चन कभी-कभी पूछ लिए जाते हैं, इसलिए हमने ये क्वेश्चन सम्मिलित किया है। तो एक बार रट लीजिएगा इसका नाम, लेबनान के प्रधानमंत्री कौन बनाए गए हैं? साद हरीरी। प्यारे मित्रों, चौथा ऑप्शन सही है, साद हरीरी जी लेबनान के प्रधानमंत्री के रूप में चुन लिए गए हैं। प्यारे मित्रों, फ्रांस के हस्तक्षेप के कारण मित्रों कैबिनेट बनाई गई है जिसमें प्रधानमंत्री चुने गए हैं कौन? साद हरीरी जी। याद रखें प्यारे मित्रों, लेबनान देश है कहाँ पर, इसको हम एशिया महाद्वीप में देखे ले रहे हैं। प्यारे मित्रों, पश्चिमी एशिया हमने जूम किया है और कंट्री कौन सा देखना है हमें? लेबनान। तो ध्यान से देखिएगा, बहुत छोटा कंट्री है। और देखिएगा इजराइल और सीरिया ये आपके दो देश हैं, इनसे आपका सीमा साझा करता है। और हम उस कलर को करे दे रहे हैं, नीले कलर में आपका लेबनान देश कितना है देखिएगा, ये रहा, इतना कंट्री है आपका लेबनान। इसकी राजधानी क्या है? बेरूत है। नोट कर ली होगी आपने राजधानी। और प्यारे मित्रों, ये भूमध्य सागर से आपकी सीमा बनाता है लेबनान देश, भूमध्य सागर से और सीरिया और इजराइल दो देशों से सीमा बनाता है। ओके, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन पीडीएफ पर देखते हैं। अगला क्वेश्चन प्यारे मित्रों आपकी स्क्रीन पर दिख रहा होगा, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस राज्य में Kisan suryoday yojna प्रारंभ की है? तो वो राज्य है आपका गुजरात राज्य। गुजरात राज्य में Kisan suryoday yojna प्रारंभ की है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने। प्यारे मित्रों, इसके साथ साथ दो योजनाएं और प्रारंभ की गई हैं, इन बिंदुओं में दी गई हैं, नोट कीजिएगा। प्यारे मित्रों, इस बिंदु में दिया गया है, पहले बिंदु में Kisan suryoday yojna है जो, उसका उद्देश्य क्या है? किसानों को बिजली उपलब्ध कराना इसका उद्देश्य है। इस योजना के साथ साथ प्यारे मित्रों दो परियोजनाओं का भी उद्घाटन किया गया है, गिर रोपवे परियोजना और यूएन मेहता हृदय अनुसंधान संस्थान अहमदाबाद का भी उद्घाटन किया गया है। प्यारे मित्रों, गिरनार रोपवे परियोजना याद रखें और यूएन मेहता हृदय अनुसंधान संस्थान का, यहाँ पर मित्रों बच्चों का ऑपरेशन होगा हार्ट से संबंधित। प्यारे मित्रों, ये दोनों योजनाओं का Kisan suryoday yojna के साथ उद्घाटन किया है नरेंद्र मोदी जी ने। अगला क्वेश्चन प्यारे मित्रों नाइन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। राष्ट्रीय सुपर कंप्यूटिंग मिशन का तीसरा चरण जनवरी 2021 में प्रारंभ होगा। इसका उद्देश्य कंप्यूटिंग गति को लगभग कितने पेटाफ्लॉप तक बढ़ाना है? मित्रों, कंप्यूटर की जो गति है वो कितने पेटाफ्लॉप तक बढ़ाना है 2021 तक? ये राइट ऑप्शन नोट कीजिएगा, तीसरा विकल्प सही है, 45 पेटाफ्लॉप तक मित्रों इसकी स्पीड बढ़ाना है। ये राष्ट्रीय सुपर कंप्यूटिंग मिशन का उद्देश्य है। याद रखें, ये कभी भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है, 45 पेटाफ्लॉप तक। और मित्रों बिंदुवार जानकारी भी नोट कीजिएगा।
विज्ञान और प्रौद्योगिकी विभाग ने घोषणा की है कि राष्ट्रीय सुपर कंप्यूटिंग मिशन का तीसरा चरण जनवरी 2021 तक प्रारंभ होगा। इस चरण में कंप्यूटिंग गति को लगभग 45 पेटाफ्लॉप तक बढ़ाना है। आपको बता दें कि पेटाफ्लॉप जो है वो कंप्यूटर की प्रोसेसिंग स्पीड का एक पैमाना है। ये आपसे पूछा जा सकता है कि पेटाफ्लॉप है जो वो किसका पैमाना है, वो कंप्यूटर की जो प्रोसेसिंग है, स्पीड है चलने की, उसका एक पैमाना होता है पेटाफ्लॉप, याद रखें। और प्यारे मित्रों इसी के साथ ये बिंदु देखिए, क्वेश्चन नहीं बनाया है, इस बिंदु को आप डायरेक्ट याद रखें। रेड लाइट ऑन, गाड़ी ऑफ, ये अभियान मित्रों दिल्ली सरकार ने चला रखा है पर्यावरण को दृष्टिगत रखते हुए। रेड लाइट ऑन, गाड़ी ऑफ, यानी रेड लाइट जैसे ही ऑन होती है आप गाड़ी को ऑफ कर दीजिए, जिससे आपका प्रदूषण यानी जो पॉल्यूशन है वो रोके, उसमें कमी आए। ये दिल्ली सरकार ने मित्रों अभियान चलाया है, तो याद रखें इस बिंदु को भी। प्यारे मित्रों अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। आज का कमेंट बॉक्स वाला प्रश्न, यानी ये अभ्यास प्रश्न है, इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में लिख करके प्रदान करना है। ध्यान से इसका आंसर पहचानिएगा, आपको हम बहुत पहले करा चुके हैं ये क्वेश्चन। चर्चा में रहे शब्द Medicanes का संबंध किससे है? कोविड नाइन्टीन परीक्षण किट से, कोरोना वैक्सीन से, अंतरिक्ष यान से या भूमध्य सागरीय तूफान से। तो Medicanes शब्द का संबंध पहचानना है प्यारे मित्रों, बहुत पहले कराया था ये क्वेश्चन, आपको याद होगा। प्यारे मित्रों आपने आंसर पहचान लिया होगा तो कमेंट बॉक्स में लिख भेजिएगा उत्तर आपका कौन सा सही है। प्यारे मित्रों आपका गलत भी होगा आंसर तो जरूर मुझे भेजिएगा, क्योंकि आपका कमेंट आता है तो मुझे खुशी मिलती है, एक मित्रों मनोबल मिलता है कि आप मेरे से जुड़े हुए हैं, भले ही आपका आंसर गलत हो, आप कमेंट जरूर कीजिएगा कि आपके अनुसार कौन सा सही है। ओके प्यारे मित्रों, वीडियो हम यहीं विराम करते हैं, मिलते हैं फिर अगले वीडियो में। Thanks for watching video. जय हिंद, जय भारत प्यारे मित्रों।